नमस्कार, इंडिया न्यूज अर्याना के डिजिटल प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है, मैं हूँ राजन अगरवाल आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे आई टीवी निटवर्क के अख़बार आज समाज की उसमें छपी ख़बरों पर विस्तार से नजर डालेंगे अख़बार ने क्या ख़बरों को प्रात्मिक्ता दिया, कौन-कौन सी ख़बरें लगाई है इस पर हम लोग एक नजर डालेंगे तो ये आज समाज मेरे हाथ में हैं और आप देख सकते हैं कि जो पहली ख़बर लगाई है आज समाज में लोग सभा में कॉंग्रेस सांसदों का निलंबर वापस हो गया है और महेंगाई पर चर्चा शुरू हो गई है पहली ख़बर ये लगाई है महेंगाई पिछले कई दिनों से चर्चा में है जो इस्थितियां हैं जो खाने पिने के सामान हो चाहे आपकी बाइक और कार चलाने के लिए डिजल पेट्रोल की बात हो गैस सिलिंडर की बात हो हर चीज साथमें आस्वान पर पहुंचती हुई सी दिखाई दे रही है जैसे में जैसे कल शाम में लोकसवा में चर्चा हुई थी और वित्तमंत्री ने जवाब दिया था इसके बारे में तो ये पहली ख़बर इन्होंने लगाई है और इसके साथ ही जो महतोपुर्ण विदेयक पास हुआ है संसब में भारती अंटार्क्टिक विदेयक 2022 जया ये दरसल ये विदेयक है जो अंटार्क्टिक छेत्र में भारत द्वारा स्थापित अनुसंधान के इंद्रों के लिए घरेलू कानुनों का विस्तार करता है इस विदेयक को मंज दूरी दिये जो दूसरी खबर लगाई है अखबार ने वो लिखाई है संजय चार तक रिमांड पर बात संजय राउत की हो रही है जो शिवसिना के कदावर निता है जिनके बारे में उध्व ठाकरे ने भरोसा जताया था और पूरा विश्वास उनके प्रतिय अपना जता जा रहा है जबकि देविंद्र फड़नवीज जो उपमों के मंत्री है महरास्ट्र में वो कह रहे हैं कि सबूतों के आधार पर कारवाई हुई है तीसरी खबर अखबार में है मंकी पॉक्स से देश में पहली मौत हुई है कल हमने चर्चा की थी कि जो पहला मरीज था मंकी पॉक्स का देश में वो ठीक हो गया था कल उस खबर को प्रमुक्ता के साथ लगाया था और आज जब पहली मौत हुई है सूमवार को इस खबर को अखबार ने एहमियत दिये और बताया है कि जिस सेयात्री की मौत हुई है मंकी पॉक्स की वज़ा से वह अभी हाल ही में संय कावडियों की मौत हो गई एहम खबर है 16 के जुलसने की खबर इसके साथ लगी है और साथ ही बॉक्स में रिलेटेड खबर लगाई है जो जबलपुर में कल अस्पताल में आग लगी थी उसमें 10 लोगों की मौत की खबर है और जो एहम खबर है खेल के मैदान से से तक भारत के खाते में आया था और अंचिता के नाम कई रिकॉर्ड है उम्र भी बहुत ज्यादा नहीं है सिर्फ 20 साल के हैं अंचिता और 2021 ताशकंद जूनियर वर्ल्ड वेट लिफ्टिंग चंपियंशिप में 73 किलो भारवगर में सिल्वर मेडल जीत चुके हैं 2019 कॉमन 49 किलो और क्लीन एंड जर्क राउन में 170 किलो वजन समेत कुल 313 किलो वजन अंचिता ने उठाया था जो कि कॉमन विल्ड गेम्स में रिकॉर्ड भी है इस खबर को अखबार ने प्रमुखता के साथ एंकर लगाया है अखबार का और साथ में कोने में एक महतोपुर्ण खब और विश्त्रित रूप जैसे आज नागपंचमी है भी तो जानकारी दी गई है कि नागपंचमी वरत की शुरुवात कैसे होती है क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए इसके बारे में आधे पेज से ज्यादा का स्पेस आज समाज ने धर्म समाज के पेज पर लगाय साथ ही सुखबोधनंद का एक आर्टिकल है जो बताता है कि आंतरिक दुख हमारी खुशियों को नस्ट करना शुरू कर देता है तो अगर आप आंतरिक रूप से दुखी हैं तो सबसे पहले अपने अंतर के दुख से निजात पाईए और ज़्यादा जानकारी अगर हासिल करनी हो तो आप इस अखबार के इस आलेख को जरूर पढ़ें इसका डिजिटल वर्जन भी उपलब्द है आप सर्च करके या आससमाज.com पे जाकर अखबार को सबस्क्राइब कर सकते हैं अब जहां से आपको और विस्तित जानकारी मिल सकेगी तीसरा पेज नहीं दिल्ली जिसको लेकर जांच भी बिठाने की बात कही गई थी उसके बाद केजडिवाल की सरकार बैक फुट पर थी तो इसको लेकर खबर है फिर खुलेंगी शराब की दुकाने और बार उपरा जेपाल ने मौजुदा आपकारी नीती 2021-22 के महने भर के विस्तार को दी मंजूरी मत पराजेपाल ने उलेक किया है कि उनके पास मौजुदा खुदरा लाइसेंस और थोक के कारेकाल को बढ़ाने और स्टॉक क्लिरेंस के लिए 31 अगस्तक विस्तार के कैबिनेट के प्रस्ताव से सहमत होने के अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं है जबकि इसका लाइसेंस 31 ज दुकाने और बार फिर खुलेंगे जबकि इस उहापोह की स्थिति के बाद सोमवार को ड्राई जैसे हालात रहे और अधिकतर दुकानों पर शराब नहीं मिली या दुकाने नहीं खुली ठेके बंद रहे इसके लावा 15 अगस्त आपके सामने हैं 13 दिन बच रहे हैं और आत जिसमें कोताही बरतना नहीं चाहती है दिल्ली पुलिस और देश की कोई भी सुरक्षा एजेंसियां बताया गया है कि युनिट से भारी संख्या में पुलिस कर्मी तैनात किये गये हैं ड्रोन और मिसाइलों को गिराने के लिए एंटी एरक्राफ्ट गन की तैनाती भी की जा रही है और इसके अलावा एक और महतोपुर्ण खबर दिल्ली से ही सोमवार को नीजी कैव स्कूल चालोकों की हरताल थी जिसकी वज़ा से छात्रों को और अभिवावों को पड़े परिशानी का सामना करना पड़ा था ये खबर भी दिल्ली के पेज़ पर सौथे पन्ने पर हरियाना की खबरों का जिक्र है जिसमें विपक्ष जिस तरीके से बार-बार प्रदेश में बढ़ती बेरोजगारी का आकड़ा देता है CMIE के हवाले से मुख्यमंत्री मनुहरलाल ने कल दिल्ली में निती आयोग से जुड़ी बैठक में शामिल हुए थे और वहां उन्होंने कहा वास्ताव में हरियाना में बेरोजगारी दर सिर्फ आठ प्रतिशत है और इसे कम करने की दिशाओं मे युवाओं के कोशल बढ़ाने की दिशाओं में काम किया जा रहा है नीती आयों के प्रतिनीधियों के साथ वे बैठक कर रहे थे, उन्होंने बिलकुल सिरे से CMI के, IE के बेरोजगारी के आखड़ों को आधार हिन बताया, और उमिद जताई है के आगे उनकी सरकार प्रदेश में बेरोजगारी की दर को और कम करने की दिशा में काम कर रही है। इसके लावा स्वास्ते भी उनकी प्राथमिक्ता में हैं, क्रशी, सिक्षा, स्वास्ते, शेहरी स्थानिया निकाए, सूचना प्रध्योगी की और अन्य विश्यों पर भी लंबी चर्चा हुई है, विचार विमर्श हुआ है, और बताया गया कि प्रधानमंत्री की अध्य विच्षता में जो निती आयोग की बैठक होगी, उसमें हरियाना प्रधेश के सभी विश्यों और योजनाओं के बारे में विस्तार से संदर्व के साथ जानकारी रखी जाएगी, इसके बाद एक खबर है कि पंचकुला से है, जो भुपी राना गैंग के पांच मोस्ट व कहते हैं कि विध्यार्थियों को पढ़ाई के साथ रिसर्च के कारियों पर ज्यादा ध्यान देनी की जरूरत है और ये समय की मांग है, ऐसा दुश्यंत चाउटाला कह रहे हैं, उन्होंने एक आग्रह भी किया है उन्वरस्टी से, सेक्षनिक बलाक द्योतिये में जो नया सभागार बना है, उसका नाम उन्होंने जीन्द के पुरविधायक स्वर्गे हरिचंद मिढ़ा के नाम पर रखने की बात विश्व विध्याले प्रशासन से कही है, और आप जान रहे हैं कि अमित पंगाल ने कल क्वाटर फाइनल में प्रवेश कर लिया था, एक तरफा सभागी है कि परिवार वाले लोग बहुत खुश हैं और सभी एक दूसरे की होसला अफजाई कर रहे हैं, बच्चे के लिए शुब काम नाएं और प्रार्थनाएं कर रहे हैं, कि अमित आगे बढ़ें और देश का नाम रौसन करें, और डॉक्टर रवेंदर मली की एक पर लगाई है, जिसमें हेल्थ मिनिस्टर का बयान भी है, स्वास्ति विभाग निराइंतर लोगों को आगाह कर रहा है कि वह कोरोना को लेकर किसी भी तरह की लापरवाही नहीं बरते हैं, मास्क जरूर पहने और अन्य जरूरी तमाम रूल रेगुलेशन को फॉलों करें, अधिकारियों के लिए निर्देश है कि कोरोना गाईडलाइन की पालना सुनिश्चित करें, बिमारी अभी गई नहीं है, ऐसे में सबको सालधानी बरतनी की जरूरत है, यह अनिल्विज कह रहा है, जो पांचमा पेज है, पंजाब वाला पेज मैं आपको बताऊं कि पहले 3094 करोड रुपे की बचत हो सकती है, उन्होंने एक बॉक्स भी लगाया है इस ख़बर में आज समाज ने, जिसमें लिखा है, चार महिनों के दारान 10366 करोड रुपे की कर्ज अदायगी की गई है, वितमंत्री ने कहा है कि राजी की तरफ से चार महिनों के दारान ये लिया गया है, वो सिर्फ 8100 करोड था, मतलब जो पंजाब सरकार कर्ज चुका रही है, वो ज्यादा है और जो लिया जा रहा है, वो रकम कर्ज है, कर्ज में कटोथी है 2266.94 करोड रुपे की, तो ये एक अच्छी खबर है, इसके अलावा एक खबर है, फतेगर साहिब से ल कई अन्य गंभीर अपरादों में, ये गैंगेस्टर शामिल हैं, और पंजाब में कोरोना से दो मौते हुई है, एक खबर ये लगी है इसमें, इसके अलावा परियावरण के संभाल के लिए मुहीम से चुड़ोने का न्योता दे रहा है, मीत हेर, वो कह रहा है, प्लास्ट चला रही है, उससे जुड़ने के लिए प्रदेशवासियों को न्योता दिया है, इसके अलावा एक खबर लगाई है, राजसभा सदस ने सदन में पंजाब के पानी का मुद्दा उठाया, रागव चड़ा ने राजसभा में मौत्तिल का नोट्रिस दिया था और उन्होंन ने कहा कि हरित क्रामती की जन्मस्थली, पंजाब की धर्तिगा पानी नीचे चला गया है और नदियां भी दूशित हो गई है, तो ये एक एहम खबर रागव चड़ा के हवाले से जो राजसभा में उन्होंने बात रखी थी, उसके बारे में है, आगे बढ़ेंगे, इस प आफनाक सड़क पर सांसे अटक गई थी, बरफली चोटियों पर दरसल सैनिक का ऐसी जिन्दगी जीते हैं, उसकी एक बानगी वो एक अपने अनुभाव से उन्होंने साजा करने की कोशिस की है, ये अच्छा विचार है, अच्छा लेक समझ में आ सकता है, इसको देखने की जरूरत है, और जो हमारा अगला पेज साथ नंबर पेज है, जो मेडिकल स्पिकिंग का पेज है, इसमें कई चीज़ें हैं, जो आपको आपके सेहत को फिट रखने के लिए बेहत जरूरी है, जैसे आप खान पान को लेकर आजकल व्यक्तियों में या समाज में कोई बहुत ज्यादा जाग डूपता है, खास तोर से शहरी परिवेश में, तो उनके लिए एक ख़बर है कि ब्रेन के लिए खतरनाक है इन चीजों का सेवन, तो जिन ड्रिंक्स में शूगर की मात्रा होती है, उनसे परहेज करें, रिफाइंड कार्वोहाइड्राइस और हाई ट्रांस फैट से भी बचना चाहिए, ज्यादा नमक और मीठा खाना, इनसे परहेज करना चाहिए, जो आटिफिशियल स्वेटनर्स हैं, उनका भी प्रियोग जो है आपके ब्रेन को नुक्सान पहुंचा सकता है, और खास तोर से अलकोहल, जिसका जिकर हम पेशले पेज़ पे करके आएं कि दिल्ली में फिर खुल सकती है, शराब के दुकाने और बार, तो अलकोहल का ज्यादा सेवन करना ब्रेन के लिए खतरनाक सा भी तो हो सकता है, अलकोहल की वज़ा से ब्रेन वॉल्यूम घट जाता है, मेटाबॉलिक चेंजे जा जाते हैं, जो आपको नुक्सान पह यह मेडिकली स्पीकिंग का पेज है, जो बहुत फाइदेमंद आपके लिए साबित हो सकता है, जो हमारा आठवा पेज है, आज समाज का यह कहता है, इसमें देश की और राश्ट्रिय खबरें इसमें जुड़ी है, जिसमें पहली खबर है, सी एम ममता बेनर जी, पशीम ब कैबिनेट में फेर बदल की जो आशंकाएं या फ़ाहें चल रही थी, उसे बिल्कुल खारीज कर दिया है, उन्होंने कहा है कि कुछ मंत्रियों के पूरे मंत्राले को भंग करने की बात गलत है, कुछ फेर बदल होगा, लेकिन कुछ मंत्रालयों में होगा, उन्होंने कहा क कि हमने मंत्री सुब्रत मुखरजी साधनपांडे को खो दिया है और पार्थ जेल में हैं इसलिए उनका सारा काम भी रुपना नहीं चाहिए और मेरे लिए संबालना मुश्किल है इसलिए बुद्धवार को मंत्राले में फिर बदल किये जाएंगे एक खबर राइपूर से है सुरक्षापलों को बड़ी काम्याभी का जिक्र है दस दिन में तीन नकसली मार गिरा हैं ये एक खबर है और साथ ही यूपी से एक बड़ी खबर है रामायन सर्किट की तरज पर परशुराम सर्किट बनाने की बात हो रही है इसमें पांच तिर्थास्थल जोड़े जाएं महरशी पर्शुराम तिर्थ सर्किट नेमि शार्जयन से महरशी ददीची की करमस्तली मिश्रिक गोला गो करणनात गोमती उदगम होते हुए माताव कुर्णागरी से शाह जहाप् Warm के जलालबाद इस्थित महरशी परशुराम धामस के फरुखाबाद के नीम करोली धामे तक बनेगा तो छे जिलों का जिकर हमने कर दिया है और इसके अलावा एक वीडियो वाइरल था जिसके आधार पर आज समाज के समवादाताओं ने स्टोरी बनाई है जिसमें लिखा है अगर आप जिन्दा है तो यह प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी की देन है बेसिकली बोल है और यह वीडियो बहुत तेजी से वाइरल है एक ख़बर उत्राखंट से है देहरेद उनके दो गाओं में बादल फटने की ख़बर है जहां पानी और मलवे से कई सारे खेत तबाह हो गए हैं और कल जैसे हमने चर्चा की थी अजीत में दोलो का एक लेख है नाशनल वाल खत्म होता जा रहा है विडायक और मंत्री अपनी सरकार का खिलाफ बयानबाजी करके सरकार की फजियत कराने से बाज नहीं आ रहे हैं तो यह ख़बरे महत्वपूर्ण है और विदेश का एक पन्ना है जो बहुत खुबसूरत है इसमें लिखा है केलिफोर्णिया के जंग जल सब हो गया तबाह जो रह गया वह है शान्ती का गवाह बुद्ध की प्रतीमा है कैलिफोर्णिया के जंगल है बुद्ध शान्ती के प्रतीक हैं तो ऐसे में जो धाई हजार लोग आग बुजाने में जुटे हुए हैं और यह बड़ी ख़बर है इसको अच्छे से कवर पातकाल घोशित किया है जिहां जिस तरीके से कोवीड के समय हम सब लोगों ने देखा था कि इस्थितियां कैसे बिगड़ी हैं और पूरी दुनिया सहम कर रह गई थी सड़कों पर सन्नाटा पसरा था ऐसा ही कुछ हाल मंगी पॉक्स की वज़ए से और नियुवार्क ने स पॉर्टिंग कर रहे हैं लगातार और खबरें उनकी लगातार इसमें आ रही हैं किस तरीके से अब नौ पदक हो गए हैं और भारत तैली में अभी भी छठे स्थान पर है और अजय सिंग के पदक से चूकने की खबर इसमें लगी है तमाम कलरफुल फोटोग्राफ्स हैं लॉन बॉल में महिलाओने भारत की टीम ने न्यूजलेंड को हराकर रज़त पदक पका कर लिया है इसकी एक खबर है और अंचिता को पीएम मोधी की शुभ गामनाएं है औ और टुटर पर जो मोधी पीएम मोधी ने एक वीडियो वो किया है वो भी खिलाडियों के साथ बाचित का वीडियो है वो साजा किया है लेगिन शीवली कहते हैं जो जिन्हों ने स्वेडन जीता कल कि मैं पदक जीतकर खुश हूँ संगह का संघर्शों को पार करने के आएंगे यह वो वादा कर रही है कि लोक सभाइम उन्होंने कहा है महंगाई पर संसद में वो जवाब दे रही थी और उन्होंने कहा कि GST संग्रह पिछले पांच मेहनों से लगातार 1.4 लाग करो रूपे से अधिक है उन्होंने संभावना जता ही है कि भारत में मंदी की कोई संभावना नहीं है कोई आशंका नहीं है कहीं कोई परिशानी की बात नहीं है उन्होंने कहा है कि अमेरिका की GDP में दूसरी तिमाई में 0.9 प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई और पहली तिमाई में जो GST कलेक्शन हुआ है उसे दूसरा बड़ा GST कलेक्शन बताया है कई उन्हें उधारन दिया है बताया के चीनी बैंक दिवालिया होने के कगार पर है और तबाम चीजें थी विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ाने के लिए अच्छा काम कर रही है सरकार और इसके अलावा म करोल की कमाई का स्पेक्ट्रम खरिदा गया है कि इसमें स्पेक्त्रम से देड़ लाग करोड की कमाई हुए है जीओ ने पेक्टरम खरीदा अडानी ने 400 मेगा हर्ट्स के लिए 212 करोड़ रूपए खर्च किये हैं यह एक महतोपूर्ण खबर है जो आगे आने वाले समय में आपको इसका कुछ लाब जो है 5G उसके लिए जब तकनीक आएगी तो उसमें इसका असर आपको दिखाई पड़ेगा और आखरी जो प्रना है वो मनरणन्यन का है रोचक समाज का है इसमें खबर खास्त और से उर्फी के कपड़ों का जिक्र है शिर्शक लगाया है अखबार ने पहले छोटे हुए और अब गायब होते जा रहे हैं उर्फी के कपड़े दरसल उर्फी जावेद को आप जानते हैं वो अपने कपड़ों को लेकर चर्चा में रही है पहले भी और उनके जो फोटो शूट हुए वो काफी होट होते थे उस खबर को उन्होंने काफी स्पेज दिया है और बड़ा करके छापा है लेकिन जो एक और ज़रूरी खबर इस पेज पर है लाल सिंग चड़ा जो अमिर खान की फिल्म आने वाली है जिसके बाइकाट के लेकर करके सोशल मीडिया पे कई चीज़ें ट्रेंड कर रही है तो ऐसे में अमिर खान ने अपने फैंस से अपील की है प्लीज मेरी फिल्म जरूर देखिएगा इसके लावा औ और दो-तीन-चार अलग-अलग छोटी-छोटी ख़बरें बॉलीवड की दुनिया सिस में लगी है आप चाहें तो विब पे जाकर इस अख़बार से रूबरू हो सकते हैं डिटेल में आप वहाँ पर चीज़ें हासिल कर सकते हैं वीडियो के बारे में आप अपनी राय हमस साजा कर सकते हैं कमेंट का खुला है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद